ये वीडियो उन टाइप की खबरों में से एक है जो मैं चाहता हूँ कि ना सच हो बट अनफॉर्चुनेटली ये बात सच निकली है। फ्रेंड्स मैं आप सभी लोगों को इन्फॉर्म करना चाहता हूँ कि joesthetics जो कि जो लिंडर के नाम से बॉडी बिल्डर थे, वो अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं। ये उन्हीं टाइप की खबरों में से एक है जो कि बहुत शॉकिंग लगती है, बहुत शॉक कर देती है जब आप एकदम से सुनो तो। ये उन्हीं खबरों में से एक है जो कि 2021 में शॉन रोडन की थी 2022 में सेड्रिक मैकमिलन की, और आज जो लिंडर की खबर सुन के ऐसा ही कुछ फील हुआ। काफ़ी सारी इंस्टाग्राम पेजेस ने ये वाली न्यूज़ को कवर करा है और ये बताया कि वो अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं। कॉज ऑफ डेथ का भी मैं कुछ स्पेकुलेट नहीं करना चाहता, बट यही रीज़न बताया जा रहा है कि जो लिंडर को हार्ट अटैक आया गया था। जो लिंडर की एज कुछ ज़्यादा नहीं थी, I believe वो अपने लेट ट्वेंटीज़ या फिर अर्ली थर्टीज़ में थे, तो ज़्यादा एज वाले बॉडी बिल्डर नहीं थे। एंड जो लिंडर एक इंस्टाग्राम इन्फ्लुएंसर थे, बट उन्होंने बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन्स में भी कम्पीट करा हुआ है। I believe उन्होंने थाईलैंड प्रो क्वालिफायर्स के अंदर कम्पीट करा था लास्ट ईयर और उससे पिछले साल भी, जिसके अंदर I believe उनका सिल्वर मेडल भी आया था। तो आप लोग कह सकते हो कि वो बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन्स के अंदर भी कम्पीट करा करते थे कैजुअली। बट आज ये वाली खबर सुन के बहुत शॉकिंग फील हो रहा है। I still believe जब मैंने उनकी पहली वीडियो देखी थी 2017 में, जब उन्होंने एक वीडियो डाली थी जो कि बहुत वायरल हो गई थी। I am sure कि काफ़ी लोगों ने वाली वीडियो देखी होगी, जिसके अंदर वो अपनी चेस्ट के फाइबर्स दिखाने का अलग ही अंदाज था उनके अपने चेस्ट को फ्लेक्स करने का। उस चीज़ को उस टाइम पे एलियन गेम्स बुलाया करते थे, बट मेरे को अभी तक याद है कि वो वाला मोमेंट बहुत वायरल हो गया था एंड तब से मैं जो लिंडर को जानना शुरू हो गया था। बट आज ऑलमोस्ट छः साल के बाद हमें ये खबर मिलती है कि जो लिंडर नहीं रहे हैं इस दुनिया में। मुझे नहीं पता कि असली कारण क्या है इनकी मौत का, लेकिन ये बहुत ही कंडीशन रहते थे अपने अपने लाइफस्टाइल, ये बहुत ज़्यादा अपने आप को मेंटेन करके रखा करते थे, काफ़ी कंडीशन थे। एंड क्या ये वाली वजह थी कि इस कारण से जो है इनको कुछ प्रॉब्लम वगैरह हो गई, या फिर इन्होंने कुछ ऐसा कुछ डाला अपनी बॉडी पे जिस कारण से ऐसा कुछ हो गया। नोएन डीजल जो कि एक बॉडी बिल्डर हैं, वो खुद इंस्टाग्राम के इतने बड़े इन्फ्लुएंसर हैं, उन्होंने ये वाली न्यूज़ को जो है हम लोगों की तरफ पहुंचाया था। एंड वो काफ़ी अच्छे दोस्त थे जो लिंडर के, तो उन्होंने ये वाली खबर को अनाउंस करा था कि rest in peace Joe and I love you. असली कारण उन्होंने भी अपनी पोस्ट के अंदर नहीं बताया, तो अभी हम लोग सिर्फ कुछ सोच ही सकते हैं, बट I still believe कि हम लोगों को स्पेकुलेट नहीं करना चाहिए, ऑफिशियल स्टेटमेंट का वेट करना चाहिए जो इनकी फैमिली वाली साइड से या इनकी फ्रेंड्स वाली साइड से कोई ना कोई देगा। बट स्टिल जब भी मैं इनके बारे में सोचूं तो यही फील होता है कि ये बहुत ही कम एज वाले बॉडी बिल्डर थे एंड इतने साइज भी नहीं था इनके पास। आप कहो कि बहुत ज़्यादा ये अब्यूज़ करते होंगे गियर या फिर एनाबॉलिक स्टेरॉइड्स को, तो ऐसा भी नहीं देख के लगता कि जैसे कि बहुत बड़े साइज वाले बॉडी बिल्डर हो ये। तो ये देख के बहुत अजीब फील होता है और ऐसी यार कुछ खबरें होती है जो कि सोच के और जब हम लोग पहली बार देखते हैं तो बहुत ज़्यादा शॉकिंग फील होता है। एंड I still remember यही वाला मेरा रिएक्शन था 2021 में शॉन रोडन के लिए, 2022 में सेड्रिक मैकमिलन के लिए और आज 2023 में जो लिंडर के लिए। बाकी कुछ ज़्यादा कहने के लिए है नहीं। एंड I really hope कि बहुत ही जल्द कोई स्टेटमेंट आए and as crazy as it sounds, मैं यही उम्मीद करता हूँ कि ये वाली बात ना सच हो, but still we have to wait for the statement कि क्या स्टेटमेंट आती है। मैं आप लोगों को बता दूंगा चैनल पे। एंड प्लीज़ इनको रिस्पेक्ट दीजिए एंड ज़रूर लिखिए rest in peace to Joe Linder. और मैं आप सभी लोगों को मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Till then take care and bye.